Good morning all. Fine, ठीक है बेटा। अब मैं आपको आज हिंदी का व्याकरण का करवा रही हूँ वर्क। भाषा। भाषा मैंने आपको पिछले टॉपिक में करवाई थी कि भाषा किसे कहते हैं। मैंने आपको समझाया भी था लेसन। भाषा किसे कहते हैं? अपने मन की बात दूसरों तक पहुँचाने का ढंग और दूसरों की बात को समझने का तरीका ही भाषा कहलाता है। इजी वे में हम कह सकते हैं कि अपनी बात को बोलकर या लिख कर दूसरों तक पहुँचाने के साधन ही भाषा कहलाता है। अब मैंने आपको भाषा करवा दी थी, उसके बाद मैंने आपका दूसरा टॉपिक लिया था कि भाषा के रूप। मैंने आपको समझाया था मौखिक या लिखित। अब मैं आपको बताती हूँ भाषा के कितने रूप होते हैं या भाषा का प्रयोग हम कितनी तरह से करते हैं। भाषा का प्रयोग हम दो तरह से करते हैं, बोलकर या लिखकर। या भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के दो रूप होते हैं, बोलकर या लिखकर, मौखिक या लिखित। जब हम बोलकर, जैसे मैं अपने विचार अब बोलकर आपको प्रकट कर रही हूँ कि भाषा के कितने रूप होते हैं, वो हो गया बेटा हमारा मौखिक भाषा। जब हम बोलकर अपने विचार प्रकट करें, जैसे मैं आपको बोल बोल के समझा रही हूँ कि मौखिक क्या है, मौखिक है बोलना, बोलकर अपने विचार प्रकट करना, वो होता है हमारा मौखिक भाषा। अब ये मैंने आपको लिखा हुआ है और मैं चुप हो जाती हूँ, तो आपने पढ़कर उसे समझा, तो लिखा हुआ, ये सारा लिखा हुआ क्या हुआ आपका? लिखित भाषा, यानी लिखकर। क्वेश्चन आपका प्रश्न बनता है, भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। जब हम बोलकर अपने विचार प्रकट करें तो उसे मौखिक भाषा कहते हैं, और जब हम लिखकर अपने विचार प्रकट करें तो उसे लिखित भाषा कहते हैं। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। अब आप मोबाइल में कोई कार्टून देखते हो टॉम एंड जेरी का, तो क्या हुआ? वो मौखिक हुआ या लिखित? वो हुआ मौखिक। ठीक है। टीचर आपको, अध्यापिका आपको ब्लैक बोर्ड के ऊपर लिखकर पढ़ा रही है, तो वो क्या उदाहरण हुआ? लिखित का उदाहरण हुआ। समझ आई आपको मौखिक और लिखित में अंतर? कि जब हम बोलकर अपने विचार प्रकट करें तो उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जब हम लिखकर, जैसे ये मैंने लिखा हुआ है, लिखकर अपने विचार प्रकट करें तो वो लिखित भाषा कहलाती है। अब आपका मैंने भाषा का पहला पार्ट कंप्लीट करवा दिया है। भाषा किसे कहते हैं दोबारा करवा देती हूँ। अपनी बात को बोलकर या लिखकर दूसरों तक पहुंचाने के साधन को भाषा कहते हैं। भाषा के कितने रूप होते हैं? भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। ओके बेटा, थैंक यू.